जबरदस्त तरीके से चल रहा ईडी का डंडा। बिहार से लेकर कर्नाटक तक छापेमारी से हड़कंप। करोड़ों की संपत्ति को ईडी ने किया जब्त। मनी लॉन्ड्रिंग से लेकर आय से अधिक मामले में रेड।
कहा जाता है झूठ, फरेब और अपराध ज्यादा देर तक नहीं छिप सकता, क्योंकि जब जांच एजेंसियों का डंडा चलता है तो अच्छे अच्छे अपराधियों और भ्रष्टाचारियों के कुकर्मों का पर्दाफाश होता है। देश के अलग-अलग राज्यों में लगातार जांच एजेंसियों का डंडा चल रहा है, चाहे बिहार हो या फिर कर्नाटक। ईडी के तगड़े एक्शन से अपराधियों में खौफ का माहौल बना हुआ है। अब एक बार फिर से ईडी का चाबुक चला है तो इसकी चपेट में कई सफेद पोश लोग भी आ गए हैं, लेकिन कानून की नजरों में सब बराबर है, चाहे कोई सफेद पोश शख्स हो या फिर कोई आम आदमी। अगर किसी ने अपराध किया है तो उसके गिरबान तक जांच एजेंसियों के हाथ पहुंच ही जाएंगे। इस बार भी कुछ ऐसा ही हुआ है, जहां पर ईडी ने करोड़ों की संपत्ति को भी जब्त कर लिया है। तो क्या कुछ है कहानी, इसका पूरा कच्चा चिट्ठा खोलेंगे। नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारा खास शो कच्चा चिट्ठा और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। सबसे पहले बिहार की उस कहानी से आपको रूबरू करवाते हैं जहां पर ईडी का तगड़ा चाबुक चला है और बताते हैं कि कौन है वो शख्स जिस पर ईडी ने बड़ी कार्रवाई की है। बिहार में उस वक्त हड़कंप मच गया जब प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ईडी ने बिहार सरकार के शिक्षा विभाग में उप निदेशक रही विभा कुमारी की ढाई करोड़ से ज्यादा की संपत्ति जब्त कर ली। निदेशालय ने यह कार्रवाई prevention of money laundering act के तहत की है। बता दें कि विभा कुमारी बिहार सरकार के शिक्षा विभाग में उप शिक्षा निदेशक के पद पर कार्यरत थी। आर्थिक अपराध इकाई यानी कि ईओयू ने करीब दो साल पहले उनके खिलाफ आय से बावन प्रतिशत अधिक संपत्ति अर्जित करने का मामला दर्ज किया था। इसके बाद 5 नवंबर 2022 को ईओयू ने उनके दानापुर पटना में मौजूद वसीकुंज अपार्टमेंट पर छापेमारी भी की थी। बता दें कि वैशाली में मौजूद उनकी ससुराल और बेली रोड पर मौजूद आवास पर भी छापेमारी की गई थी। छापेमारी के दौरान उनके ठिकाने से बैंक और अन्य वित्तीय संस्थानों में निवेश के दस्तावेज के साथ अन्य संपत्ति ईओयू के हाथ लगे थे। बाद में ईओयू की कार्रवाई को आधार बनाकर ईडी ने prevention of money laundering act के तहत मामला भी दर्ज कर लिया।
अब इसी मामले में कार्रवाई करते हुए कोर्ट की अनुमति मिलने के बाद ईडी ने विभा कुमारी की करीब ढाई करोड़ रुपए की संपत्ति जब्त कर ली है। ईडी ने एक बयान में कहा कि ऐसा आरोप है कि उन्होंने यानी विभा कुमारी ने अपनी सेवा अवधि के दौरान भ्रष्ट और अवैध तरीकों से अपनी आय के ज्ञात स्रोतों से अधिक संपत्ति अर्जित की है। एजेंसी ने कहा कि आय से अधिक संपत्ति एक करोड़ अट्ठासी लाख रुपए आंकी गई है। ईडी के मुताबिक पूर्व अधिकारी ने अपराध की आय से अपने पति, अपने बेटे और एक दूर के रिश्तेदार के नाम पर छह अचल संपत्तियां, सात वाहन और कई सवादी जमा जमा करने के लिए किया है। बयान के मुताबिक विभा कुमारी पर अपने पति के पैतृक गांव में एक महल नुमा घर बनाने का भी आरोप है। एजेंसी ने आरोप लगाया कि कुमारी ने अपने दूर के रिश्तेदार के नाम पर एक गाड़ी खरीदी ताकि उसके असली स्वामित्व को छिपाया जा सके। ईडी ने बताया कि इन संपत्तियों की कीमत दो करोड़ पांच लाख रुपए है और ये अचल संपत्तियां बिहार के पटना, वैशाली और मुजफ्फरपुर और दिल्ली में मौजूद है। अब बिहार सरकार के पूर्व अधिकारी की मुश्किलों में इजाफा हो सकता है और क्योंकि वो अब ईडी की रडार पर है। एक तरफ तो बिहार में ईडी ने अपनी कार्रवाई से हड़कंप मचा दिया है, तो दूसरी तरफ कर्नाटक में भी ईडी का ताबड़तोड़ एक्शन देखने को मिला है। प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ईडी ने कर्नाटक में बड़ी रेड की है। जानकारी के मुताबिक ईडी की ये रेड बीते 10 जुलाई से ही चल रही है, जिसमें पूर्व एमएलए और मंत्री के ठिकानों पर कार्रवाई जारी है। मनी लॉन्ड्रिंग के एक मामले की जांच के संबंध में ईडी ने ये रेड मारी है। वहीं खास बात यह भी है कि कर्नाटक में इसी वक्त लोकायुक्त की तरफ से भी अलग-अलग जिलों में रेड चल रहे हैं। ईडी ने बेंगलुरु के कई इलाकों में छापेमारी की, जिसमें कर्नाटक के पूर्व अनुसूचित जनजाति कल्याण मंत्री बी नागेंद्र का अपार्टमेंट और निगम के अध्यक्ष बसनगौड़ा दधाल के ठिकाने भी शामिल हैं।
क्या है कर्नाटक वाल्मीकि कॉरपोरेशन घोटाला?
अब चलिए आपको बताते हैं कि क्या है कर्नाटक वाल्मीकि कॉरपोरेशन घोटाला। ईडी की कर्नाटक में यह छापेमारी Union Bank of India MG Road शाखा में निगम के खातों से लगभग चौरानवे करोड़ रुपए की हेराफेरी से जुड़ी है। इन पैसों को अवैध रूप से विभिन्न खातों में ट्रांसफर किया गया, जिनमें से कुछ फर्जी संस्थानों से जुड़े थे। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के मुंबई हेड ऑफिस ने इस मामले में सीबीआई से शिकायत की थी। 10 जुलाई की सुबह 7 बजे से ही बेंगलुरु में ईडी की टीमें ने विजयनगर, बीएल सर्किल, जगजीवन रामनगर और कोरमंगला समेत कई इलाकों में छापेमारी शुरू कर दी। निशाने पर आए ठिकानों में पूर्व मंत्री नागेंद्र का डलास कॉलोनी में मौजूद अपार्टमेंट भी शामिल है। कर्नाटक का करोड़ों का कथित घोटाला तब प्रकाश में आया, यानी कि तब सामने आया जब विकास निगम के लेखा अधीक्षक चंद्रशेखरम पी ने कर्नाटक के निगम की तरफ से संचालित निगम के खातों से एक सौ सत्तासी करोड़ रुपए का अवैध ट्रांसफर का आरोप लगाते हुए आत्महत्या कर ली थी।
बावन साल के निगम अधीक्षक चंद्रशेखरन पी ने एक सुसाइड नोट छोड़ा था। उन्होंने सुसाइड नोट में आरोप लगाया था कि 2024 से 25 प्रोजेक्ट के लिए आवंटित एक सौ सत्तासी लाख रुपए को अध्यक्ष की जानकारी के बिना खाते में ट्रांसफ़र करा लिया गया। इसके बाद तत्कालीन कर्नाटक के आदिवासी कल्याण मंत्री बी नागेंद्र को इस्तीफा देना पड़ा था। 26 फरवरी 2024 को निगम के खाते से प्रबंध निदेशक और अकाउंट्स के अवैध हस्ताक्षरों करके 88 बिलियन अलग अलग खातों में ट्रांसफ़र कर दिए गए। इस अनधिकृत हस्तांतरण ने संदेह पैदा किया और आगे की जाँच की गई। बता दें, निगम ने अधीक्षक चंद्रशेखर ने खुलासा किया था कि आईटी कंपनियों और हैदराबाद के सरकारी बैंक के कई अकाउंट में 88 करोड़ बासठ लाख रुपए अवैध रूप से जमा किए गए थे। कर्नाटक सरकार ने इसकी जाँच के लिए पुलिस की टीम भी गठित की थी, लेकिन जिस बैंक से पैसा ट्रांसफ़र किया गया था, उसने ये कथित घोटाला को सीबीआई को सौंप दिया। बता दें कि कर्नाटक के पूर्व मंत्री नागेंद्र इस घोटाले में कथित रूप से शामिल बताए जा रहे, जिसकी वजह से वो खास तौर पर रामक्या उत्सव अपार्टमेंट में एक प्लॉट के मामले में जाँच के घेरे में है। ईडी इन छापों के ज़रिए सबूतों की तलाश में जुटी है। इसके अलावा ईडी की छापेमारी वाली जगहों में यह हल्का में मौजूद कांग्रेस विधायक बसवन गौड़ा ददल का घर भी शामिल था। ईडी ने और सबूत जुटाने के लिए वाल्मीकि विकास निगम बोर्ड के दफ्तरों पर भी छापेमारी की। दूसरी तरफ़ कर्नाटक के अलग अलग जिलों में लोकायुक्त की तरफ़ से भी रेड जारी है। जानकारी के मुताबिक एजेंसी के पास दर्ज 11 मामलों के सिलसिले में कर्नाटक के मांड्या, कोलार, बेलगावी, मैसूर और हसन सहित नौ जिलों में लोकायुक्त की छापेमारी चल रही।
ईडी के एक्शन पर कर्नाटक सीएम का बयान।
कर्नाटक वाल्मीकि कॉरपोरेशन घोटाला मामले में ईडी कार्रवाई करते हुए लगातार छापेमारी कर रही है। वहीं इस मामले पर कर्नाटक के मुख्यमंत्री सिद्धारमैया ने मैसूर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि
उनकी सरकार सरकारी निगम में कथित अनियमितताओं की ईडी की जाँच में हस्तक्षेप नहीं करेगी। ईडी को अपना काम करने दीजिए, हम उसमें हस्तक्षेप नहीं करेंगे। उन्हें कानून के मुताबिक अपना काम करने दीजिए, उन्हें जो करना है करने दीजिए।
दरअसल जाँच एजेंसी इस मामले के संबंध में सिद्धारमैया सरकार के पूर्व मंत्री बी नागेंद्र और सत्तारूढ़ कांग्रेस विधायक बसनगौड़ा दधाल के परिसर सहित चार राज्यों में छापेमारी कर रही है। इसी छापेमारी से जुड़े एक सवाल के जवाब में सीएम सिद्धारमैया ने ये बातें कही है। समाचार एजेंसी के मुताबिक ईडी धन शोधन निवारण अधिनियम यानी कि पीएमएलए के तहत दर्ज मामले में कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और एक अन्य राज्य में करीब 20 स्थानों पर छापेमारी की है। बता दें कि मुंबई मुख्यालय वाले यूनियन बैंक ऑफ़ इंडिया ने इस मामले में सीबीआई से शिकायत की थी, जिसके बाद जाँच एजेंसी छापेमारी कर रही है। इस बीच ईडी की छापेमारी का भाजपा ने स्वागत भी किया है। राज्य भाजपा प्रमुख वी वाई विजयेंद्र ने कहा कि हम नागेंद्र और दधाल पर ईडी की छापेमारी का स्वागत करते हैं। उन्होंने इसको एक बड़ा भ्रष्टाचार घोटाला करार देते हुए आरोप लगाया कि एसटी समुदाय के लिए रखे गए पैसे का दुरुपयोग दूसरे राज्यों में चुनाव और लोकसभा चुनाव के लिए कर दिया गया।
डीके शिवकुमार ने कार्रवाई को बताया अनुचित।
कर्नाटक के उप मुख्यमंत्री डीके शिवकुमार ने वाल्मीकि विकास निगम मामले में प्रवर्तन निदेशालय की छापेमारी को अनुचित बता दिया है। जिले के नोना विनाकेरे कदसिद्धेश्वर मठ में पत्रकारों से बात करते हुए डीके शिवकुमार ने कहा कि जब राज्य सरकार की तरफ से गठित एसआईटी पहले से ही मामले की जांच कर रही है तो मामले में ईडी को छापेमारी की क्या जरूरत थी? इनकी छापेमारी की कोई जरूरत नहीं थी। पूर्व मंत्री नागेंद्र के आवास के साथ ही कई जगहों पर ईडी की छापेमारी के बारे में पूछे जाने पर डीसीएम ने कहा कि इसमें भारी मात्रा में धन शामिल है और इसलिए बैंकों को मामले की जांच करने का आदेश देना चाहिए, उनको अधिकार है। ईडी ने जांच की जरूरत नहीं होने के बावजूद भी जांच की। शिवकुमार ने कहा कि नागेंद्र की कोई गलती नहीं है क्योंकि उन्होंने भरोसा जताया है कि जांच के बाद वह बेदाग निकलेंगे। हालांकि उन्होंने धोखाधड़ी में शामिल लोगों के खिलाफ कार्रवाई का समर्थन किया, लेकिन उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि पिछली भाजपा सरकार के दौरान भी इसी तरह के मामले हुए थे। यानी कुल मिलाकर ईडी पूरी तरह से एक्शन मोड में है और लगातार एक के बाद एक मामले में रेड कर रही है। कच्चा चिट्ठा में फिलहाल लेता ही, बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए capital TV. नमस्कार।